हे दोस्तों, आज 9 दिसंबर 2022 बात करेंगे इस वीडियो पे IT sector का एक दिग्गज कंपनी इन्फोसिस लिमिटेड के ऊपर, जिसके अंदर मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे मेरा राय एकदम सेम है। इन्फोसिस लिमिटेड का शेयर आज जाके क्लोजिंग दिया एक हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये पे, ऑलमोस्ट तीन परसेंट ज़्यादा गिरावट के साथ। तो आज IT sector में बेसिकली क्यों गिरावट हुआ, इसके ऊपर ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो मैं पोस्ट कर चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लेना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको उस वीडियो का लिंक दे दूंगा। फिर भी जिनको नहीं मालूम उनके लिए बस शॉर्ट में थोड़ा सा यहाँ पे आपको समझा देता हूँ कि क्यों आज IT sector में गिरावट हुआ, ताकि आगे वीडियो आपको समझने में आसान हो जाए। तो देखिए, बेसिकली IT sector का एक बहुत बड़ा कंपनी जिसका नाम है एचसीएल टेक्नोलॉजी, यानी एचसीएल टेक शॉर्ट फॉर्म। तो एचसीएल टेक का आज एक बहुत बड़ा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का मीटिंग चल रहा था इन्वेस्टर्स के साथ, और उस मीटिंग में जो कि एचसीएल टेक का सीईओ मतलब chief executive officer mister C Vijay Kumar ने जो स्टेटमेंट दिया, उस उस स्टेटमेंट के बाद ही बेसिकली आज IT sector में इतना गिरावट देखने को मिला। तो देखिए, स्टेटमेंट जो दिया था फर्स्ट पैरा में तो कुछ खास नहीं बोला था, बट सेकेंड पैरा में जो इन्होंने स्टेटमेंट दिया उसमें बेसिकली सारे इंपैक्ट हमें देखने को मिला। तो इन्होंने सेकेंड पैरा में क्या लिखा, तो देखिए, B F S I is the segment which is little bit impacted by furlough followed by tech companies. तो दोस्तों बात आ रहा है कि ये B F S I segment होता क्या है। तो बी एफ एस आई का फुल फॉर्म है banking financial service insurance segment. तो इस पर्टिकुलर सेगमेंट से 80 से 90 परसेंट जो IT sector company को सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट होता है। आप चाहे तो टी सी एस का उठा लीजिए, इन्फोसिस का उठा लीजिए, विप्रो का उठा लीजिए, एच सी एल टेक का क्यों ना उठा लीजिए, ये सारे जो बड़े कंपनीज का जो रेवेन्यू आता है जिस सेगमेंट से सबसे ज़्यादा, वो है B F S I segment. और इस सेगमेंट में दोस्तों इस क्वार्टर में या नेक्स्ट क्वार्टर में बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आ सकता है। फरलो, फरलो मतलब बच्चे कुछ शॉर्टेज है या कुछ कमी है, तो जिस वजह से बेसिकली एक बहुत बड़ा सेगमेंट है जहां से सबसे ज़्यादा रेवेन्यू जनरेट करता है IT sector, और वहाँ पे अगर शॉर्टेज हुआ या कमज़ोर हमें देखने को मिला क्वार्टरली रिजल्ट पे, तो ऑब्वियसली उसका इंपैक्ट आपको कंपनी की क्वार्टरली नंबर पे, टोटल इनकम पे, मार्जिन पे या जो नेट प्रॉफिट है वहाँ पे आपको रिफ्लेक्ट होता हुआ नजर आएगा। तो जिस वजह से बेसिकली आज IT sector में इतना गिरावट हुआ, IT sector की सारी कंपनी जनरली आज धराशायी हो चुका है। और इसके बाद हमने देखा लगातार जो ब्रोकरेज कंपनीज, लगातार जो एक्सपर्ट्स की तरफ से जो डाउनग्रेड रेटिंग किया, उसको अंदर जो सेलिंग का रिकमेंडेशन दिया, तो जिस वजह से एक और ज़्यादा इस चीज़ को एज मिल गया। अब देखिए इन्फोसिस के ऊपर यहाँ पे कोई भी ब्रोकरेज कंपनीज या रेटिंग एजेंसी कंपनी ने कोई बहुत बड़ा नेगेटिव रेटिंग नहीं दिया। तो मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ कि अलग-अलग जो बड़े IT company है इंडिया का, उसके अंदर अलग-अलग जो ब्रोकरेज कंपनीज ने क्या-क्या रिकमेंडेशन दिया, क्या-क्या रेटिंग दिया। सबसे पहले हम बात करेंगे नमूरा। तो नमूरा ने यहाँ पे कवर किया जो इंडिया की बड़े IT sector companies है, जैसे कि विप्रो, जैसे कि टीसीएस, इन्फोसिस हो गया, एचसीएल टेक हो गया, इसके ऊपर, और अपना अपना टारगेट भी दिया। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि दो इंडियन IT company के अंदर बाइंग का रिकमेंडेशन दिया। सबसे पहले देख लीजिए नमूरा ने बाइंग का रिकमेंडेशन दिया किसके अंदर, इन्फोसिस के अंदर। दूसरा परसिस्टेंट सिस्टम लिमिटेड जो कि एक मीडियोकर टाइप का कंपनी है। सबसे पहले देखिए इन्फोसिस के अंदर जो टारगेट दिया उन्नीस सौ रुपये का, मतलब आज की डेट पे शेयर जहाँ पे क्लोजिंग दिया उससे काफ़ी ऊपरी लेवल पे। और उसके साथ साथ परसिस्टेंट सिस्टम लिमिटेड के अंदर जो टारगेट प्राइस दिया चार हज़ार आठ सौ रुपये का, मतलब आज जहाँ पे परसिस्टेंट का शेयर क्लोजिंग दिया उससे अगर हम कंपेयर करें काफ़ी ऊपरी लेवल पे। रिड्यूस मतलब सेल करने का रिकमेंडेशन दिया टाटा कंसल्टेंसी मतलब टीसीएस के अंदर, और टारगेट प्राइस दिया काफ़ी नीचे। I don't think कि टीसीएस का शेयर इतना नीचे आ सकता है, क्योंकि बीच में भी हमने देखा था जब IT sector काफ़ी स्ट्रगल कर रहा था, हाँ तीन हज़ार का लेवल टीसीएस जरूर ब्रेक किया था, बट एक दिन के बाद ही उसके अंदर फिर से बाइंग प्रेशर देखने को मिला। और न्यूट्रल मतलब होल्ड करने का यहाँ पे रेटिंग दिया विप्रो के अंदर, टारगेट प्राइस दिया चार सौ पच्चीस रुपये का। फिलहाल आज की डेट पे हमने देखा भी है कि विप्रो का जो शेयर है वो चार सौ रुपये ब्रेक करके नीचे आके क्लोजिंग दिया। ये तो हो गया दोस्तों नमूरा। उसके बाद हमने देखा क्रेडिट सुइस, जो कि एक ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनीज है, इनके तरफ से भी जो इंडियन आईटी सेक्टर के अंदर लगभग 10 से 27 परसेंट लो साइड मतलब यहाँ पे वैल्यूएशन जो कि नीचे की तरफ करेक्शन हो सकता है ऐसा बताया जाए। उसके साथ साथ देखिए यहाँ पे अपना अपना टारगेट भी दिया। अब देखिए हो सकता है कि यहाँ पे 10 से 27 परसेंट का जो कि करेक्शन होने का चांस है आईटी मार्केट के अंदर, ये पूरा आईटी सेक्टर के लिए दिया, बट इंडिविजुअल अगर हम शेयर्स की बात करें तो दोस्तों उस केस में इन्फोसिस को उतना खराब रेटिंग भी नहीं दिया। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो इन्फोसिस के अंदर जो कि क्रेडिट सुइस का रेटिंग दिया है आउट परफॉर्म का, उसके साथ साथ देखिए टारगेट प्राइस कितना दिया एक हज़ार सात सौ दस रुपये, मतलब आज की डेट पे जहाँ पे शेयर क्लोजिंग दिया ऑलमोस्ट साढ़े पंद्रह सौ रुपये के आसपास, उससे काफ़ी ऊपर जाके लगभग सत्रह सौ दस रुपये का टारगेट दिया। उसके साथ साथ यहाँ पे देख लीजिए न्यूट्रल का रेटिंग दिया है यहाँ पे दो शेयर के अंदर, जैसे कि टाटा कंसल्टेंसी यानी टीसीएस के अंदर और एचसीएल टेक के अंदर। तो यहाँ पे होल्ड करने का रेटिंग दिया जो कि टीसीएस के अंदर तीन हज़ार तीन सौ, तो इसी लेवल के आसपास हमने देखा शेयर कहीं ना कहीं चल रहा है। और एचसीएल टेक थोड़ा बहुत नीचे, मतलब आज जहाँ पे क्लोजिंग दिया हज़ार के आसपास, तो उससे थोड़ा सा नीचे यहाँ पे टारगेट दिया नौ सौ सत्तर रुपये का। उसके साथ साथ यहाँ पे जो ब्रोकरेज कंपनीज के द्वारा अंडर परफॉर्म का जो कि रेटिंग दिया है विप्रो लिमिटेड का, टारगेट प्राइस दिया काफ़ी नीचे, मतलब साढ़े तीन सौ रुपये का। इवन आज भी हमने देखा कि विप्रो का जो शेयर है वो लगभग चार सौ रुपये का लेवल ब्रेक करके नीचे जाके क्लोजिंग दिया। मज़े की बात यह है कि ये सारे जो ब्रोकरेज कंपनीज क्यों इन्फोसिस के अंदर पॉजिटिव रेटिंग दे रहा है, पॉजिटिव टारगेट दे रहा है, इतना सब कुछ जानने के बावजूद भी, उसके पीछे मेन रीज़न यह है कि बाईबैक, कि कंपनी का दोस्तों ऑलरेडी बाईबैक शुरू हो चुका है और कंपनी हर एक दिन थोड़ा थोड़ा करके बाईबैक कर रहा है, खुद का शेयर मतलब खुद का स्टेक यहाँ पे खरीद रहा है। मैं आपको आज का जो रिपोर्ट आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा तो आपको खुद ही समझ आ जाएगा कि क्यों ये सारे ब्रोकरेज कंपनीज दूसरे कंपनी को छोड़कर, मतलब दूसरे आईटी सेक्टर को नेगेटिव रेटिंग दे रहा है या तो न्यूट्रल रेटिंग दे रहा है, बट I जो यहाँ पे इन्फोसिस को पॉजिटिव रेटिंग दे रहा है। तो देखिए ये अपडेट है आज नाइन दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू, एकदम ऑफिशियल अपडेट है इन्फोसिस द्वारा। क्या लिखा है देख लीजिए, Infosys limited has informed the exchange about daily buyback of equity shares as on December 9, 2020। तो बेसिकली आज भी दोस्तों कंपनी द्वारा यहाँ पे इन्फॉर्म किया गया है एक्सचेंज को, मतलब एनएससी के ऑफिशियल वेबसाइट में यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं, मतलब एनएससी को जो कि यहाँ पे इन्फॉर्म किया कि आज भी कंपनी बायबैक किया। साथ साथ देखिए यहाँ पे ऑलरेडी बाइंग साइड में ए मॉडल लग चुका है साढ़े चार सौ रुपये की, सॉरी साढ़े चार सौ क्वान्टिटी का शेयर साथ ही साथ आज वॉल्यूम के साथ साथ डिलीवरी देख के दोस्तों आप चौंक जाएंगे, क्योंकि कल भी हमने देखा था वॉल्यूम आया था बट इतना ज़बरदस्त वॉल्यूम दोस्तों देखने को नहीं मिला था लास्ट डे भी। जैसे कि आप देख सकते हो लगभग 88% के ऊपर जो कि शेयर ट्रेड हुआ है आज की डेट पे, जिसके अंदर डिलीवरी उठाया जा चुका है लगभग 66% से ज़्यादा शेयर। मतलब आप समझ सकते हो कि कंपनी खुद अपना स्टेक बाई कर रहा है, जिस वजह से बेसिकली इतना ज़्यादा हमें डिलीवरी का परसेंटेज देखने को मिला, जो कि इसके पहले भी हमें देखने को मिला था बट इतना ज़्यादा नहीं था। थर्टी फोर्टी परसेंट जनरली अक्सर होता है इन्फोसिस का डिलीवरी, बट आज की डेट पे मोर देन सिक्सटी परसेंट क्रॉस कर चुका है। इवन लास्ट डे भी हमने देखा था करीब करीब सेवेंटी परसेंट के आसपास पहुंच गया था। तो जिस वजह से मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा इन्फोसिस के अंदर बिल्कुल ही टेंशन मत लेना। आपके पास चाहे हाई लेवल पे शेयर है चाहे लो लेवल पे शेयर है, आप थोड़ा पेशेंस के साथ टाइटली कंपनी को मतलब इस शेयर को होल्ड करके रखें। अब चलिए हम थोड़ा सा टेक्निकल डिस्कशन करेंगे कि अगर फर्दर गिरावट होता है तो शेयर कहाँ तक गिर सकता है या ऊपर की तरफ कहाँ पे इसको रेजिस्टेंस फेस करने का चांस है। सुनना और हर एक पॉइंट को ऑब्जर्व करना ठीक से। पर उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर इनकरेज करना दोस्तों। तो देखिए इन्फोसिस का शेयर का ये लास्ट एक दो महीने का कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न है, तो ध्यान से देख लीजिए। जब शेयर के अंदर ऊपर की तरफ मूवमेंट आया था, मतलब इस लेवल को देखिए, जब यहाँ पे कौन सा महीना था, अक्टूबर का महीना चल रहा था, तो देखिए अक्टूबर पे हल्का फुल्का यहाँ पे जो कि रेजिस्टेंस फेस किया, फिर देखिए हल्का गिरावट हुआ, फिर देखिए जब ऊपर की तरफ यहाँ पे ब्रेकआउट आया ये लेवल को क्रॉस करके निकल गया, फिर देखिए यहाँ पे सपोर्ट मिला, फिर ऊपर गया और आज की डेट पे कहीं ना कहीं दोस्तों जो शेयर क्लोजिंग दिया पंद्रह सौ पचास के आसपास, यानी इन्फोसिस के लिए जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल या आप बोल सकते हो कि इमीडिएटली जो सपोर्ट लेवल बन सकता है पंद्रह सौ पचास रुपये का लेवल, जो कि इसके पहले भी सपोर्ट दिया था, रेजिस्टेंस भी फेस किया था और वहाँ पे आज की डेट पे क्लोजिंग दिया। तो इन्फोसिस के अंदर जो मेरा रिकमेंडेशन रहेगा कि आप यहाँ पे धीरे धीरे करके पंद्रह सौ पचास मतलब एक हज़ार पाँच सौ पचास के आसपास बाई करना शुरू कर दीजिए, हर सौ से सत्तर पॉइंट की गैप में। मतलब आज समझ लीजिए आपने बाई किया, कल हो सकता है कि शेयर और गिरावट हुआ, लगभग चौदह सौ अस्सी तक शेयर पहुंच गया, तो उस केस में इस लेवल पे और कुछ क्वांटिटी आप आपके बजट के अनुसार पीक कर लेना, क्योंकि इन्फोसिस के अंदर दोस्तों बाईबैक चल रहा है और बाईबैक जब होगा, क्योंकि ओपन मार्केट के थ्रू ये बाईबैक होगा तो ऑब्वियसली आपको मतलब यहाँ पे आप जो कि पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, तो ऑब्वियसली शेयर के अंदर एक ऊपर की तरफ मूवमेंट आने का पूरा पूरा चांस है। तो जिस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ कि शेयर अभी ज़्यादा नीचे गिरने का चांस फिलहाल बहुत कम है, अगर गिरता भी है तो धीरे धीरे करके आप यहाँ पे बाई ऑन डिप्स में उठा लीजिए। देखिए इसके पहले भी हमने देखा था ये जो पंद्रह सौ पचास का लेवल बहुत बार रेजिस्टेंस फेस किया था, तो ये बेस्ट बाइंग लेवल है इन्फोसिस लिमिटेड के अंदर। इवन बोलिंजर बैंड का जो लोअर बैंड है वो भी देखिए पंद्रह सौ पचास के आसपास ही निकल के आ रहा है। तो जिस वजह से मैं आपको बार बार स्ट्रांगली रिकमेंड दे रहा हूँ कि इन्फोसिस के अंदर आप धीरे धीरे माल उठाइए, बट खुद प्रॉपर एनालाइज करना, स्टडी करना, उसके बाद ही जाके आप इसमें इन्वेस्ट करना। और आपके पास अगर शेयर है तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो के पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।